सर आजकल ना एक नया गाना मैं सुन रहा हूँ, वो अमृत मंथन पे बेस्ड है। तो उसमें गाने के थ्रू उन्होंने बताया कि मतलब उसका नाम हला हल है, वो हमारे एक फ्रेंड ने ही गाया है। तो वो गाना सुनते सुनते मुझे बहुत इंटरेस्ट आया कि अमृत मंथन हुआ था, तो मैं उसके बारे में थोड़ी आपसे चर्चा करना चाहता हूँ। क्यों हुआ था, क्या उसका पर्पस था और उसमें से और क्या क्या चीज़ें निकली अगर आप।
और जब हुआ सर तो सबको पता है कि भोले बाबा ने पिया वो विष, लेकिन हमारे दो भगवान जी और हैं, विष्णु जी और ब्रह्मा जी, उन्होंने क्यों नहीं लिया? और जैसे एक तरीके से माना जाता है कि तीनों ही एक साथ सृष्टि चला रहे हैं पूरी, तो तीनों ने आधा थोड़ा थोड़ा क्यों नहीं पिया, सिर्फ वो ही क्यों खड़े थे वो करने के लिए?
और जब भी ऐसी कोई विपदा आती है तो भोलेनाथ को ही आगे कर दिया जाता है, क्योंकि वो कभी मना नहीं करते किसी चीज़ को।
ये एक में बहुत सारे सवाल हो गए।
तो मतलब उसके बारे में कुछ बताओ आप, अमृत मंथन को थोड़ा अच्छे से बताओ, डिस्कस।
तो भाई साहब सबसे पहले तो पिछली बार जब हम बैठ के बात कर रहे थे तो उसमें मैंने एक गलती कर दी थी, उसके लिए मैं आपके सारे लिसनर्स से क्षमा प्रार्थी हूँ। यार बहुत सारी चीज़ें हैं, इंसान ही है, गलती हो जाती है। तो वो मैंने वासुकी और शेषनाग में कंफ्यूज होकर उल्टा बोल दिया था। शायद मैंने बोल दिया था कि शेषनाग को रस्सी और वो वासुकी थे। तो पहले तो वो वासुकी थे, सुधार लेते। दूसरा अमृत मंथन में क्या क्या निकला, उसके पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये भाई बोल रहा है कि नीलकंठ शिव जी ने पूरा विष पिया तो तीनों ने क्यों नहीं पी लिया? सारा विष हमारे ही भगवान पिएंगे, बाकी क्या कर रहे हैं?
<laughs>
हाँ।
हैं? आप ये बोल रहे हो कि शिव ने पिया, ब्रह्मा और विष्णु ने क्यों नहीं पिया? बाकी और दूसरों के भी तो भगवान हैं, उनको भी तो थोड़ा जहर पिलाया जाए, उनको भी तो चेक करे किसके कंठ में कितना रुकता है, हैं?
हाँ।
करेक्ट।
क्योंकि कंठ और जीवा से लोग बात तो बहुत बड़ी बड़ी कर रहे हैं, तो जहर जब उगल रहे हैं तो मेरे को ये जानना है कि वो जो जहर सब उगल रहे हैं वो जहर निकला कब था?
हाँ।
आ, तो सागर मंथन से बहुत सारी चीजें निकली थी। सागर मंथन, लेकिन जो मेन मेन चीजें हैं जिसकी ज्यादा बातें होती हैं, लिस्ट तो लंबी है
सर वैसे वो हुआ क्यों था सबसे पहले?
यार। ड्रिलिंग प्रोसेस था वो बेसिकली। वो सबसे पहला ये, ये क्या बोलना चाहिए, वो जो डिगिंग ऑयल, हम जो रिग, हाँ हम हम हाँ मतलब हम धरती माता से आज तक जितनी चीजें निकाल रहे हैं, मिनरल, आयरन और ऑयल, है ना, तो ये भगवान जी लोग ही सिखा के गए कि निकालो, है ना।
बोर बोरवेल करते हैं, बोरिंग। अच्छा। हाँ।
तो अब उनको निकालने का जो प्रॉब्लम था, तो देखो विष्णु जी तो इसलिए विष नहीं पी पाए क्योंकि वो तो सागर मंथन में पानी के अंदर थे, है ना। वो, वो तो टर्टल बन के नीचे थे ना, उन्हीं के ऊपर तो वो पहाड़ लगा था जिसको गोल गोल मथा जा रहा।
सर हमें थोड़ा शुरू से बताओ, हमें हम चाहते हैं हम जैसे जितने लोग
स्टार्टिंग से बताओ, पूरी अच्छी चर्चा करनी है इस बारे में।
तो वो पूरा प्रोसेस समझे।
तो दशावतार में एक अवतार है कूर्म अवतार।
कूर्म अवतार जो है वो टर्टल के शेप में है। तो ये जो पूरा दशावतार का पूरा खेल है ना, ये डार्विन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन के बराबर चल रहा है। तो आपने वो सुना ना, शिप ऑफ थीसिस नहीं, वो Noah's, Noah's ark, ship of Noah.
हाँ जो मूवी है।
हाँ नहीं, मूवी के पहले वो क्रिश्चियनिटी में बोला गया है कि एंजल्स आए थे और शिप ऑफ नोआ बनवाए थे किंग से, जिसकी वजह से तो उनको बताया गया था, एक भविष्यवाणी हुई थी कि कुछ लोगों को बचा के निकालो क्योंकि प्रलय आने वाला है, है ना, बाढ़ आने वाली है। तो उसने फिर नोआ नाम का वो बंदा था जिसने एक शिप बनाया और सब लोग बोल रहे थे कि कुछ नहीं हो रहा है, पागल है ये, शिप बना रहा, शिप बना रहा। वो जब उसका शिप कंप्लीट हुआ तो सही में बाढ़ आई, तो उस शिप में बहुत लोगों को बचा के वो ले गया। यही कहानी हमारी उनके पहले की है, वो है मत्स्य अवतार की कहानी कि एक राजा एक मछली खरीद, मतलब एक राजा गए पानी में वो अर्पण तर्पण करने, तो वो ऐसे किए तो उनके हाथ में एक छोटी सी मछली आ गई, तो बहुत प्यारी सी मछली थी। तो उनको लगा कि इतने बड़े नदी तालाब में इतनी छोटी सी मछली कोई खा जाएगा, तो उसको ले आए बचा के। तो उसको एक एक्वेरियम तो अब हम लोग बोलते हैं, उसको किसी तश्तरी में रखा। तो थोड़ी देर बाद आके देखे तो वो तश्तरी जितनी बड़ी हो गई थी। तो बोले अरे ये तो जगह छोटी हो गई इसकी। तो और बड़ा कुछ भगोना मंगाया, उसमें रखा। तो थोड़ी देर बाद देखे तो वो भगोनी जितनी बड़ी हो गई। बोले कमाल है, मान ही नहीं रही है। तो वो बड़ी होती चली जा रही थी, जितना बड़ा बर्तन मंगाया, जितना बड़ा वो लाए, उतनी वो बड़ी हो जाए। तब इनको समझ में आया कि मछली मछली नहीं है, ये कुछ और है, समझो क्या है। तो हाथ जोड़े बोले बताइए कौन है आप। तो वो विष्णु के पहले अवतार, उसका नाम था मत्स्य अवतार।
क्या नाम था?
मत्स्य, मत्स्य अवतार। तो वो दशावतार में पहला अवतार मत्स्य अवतार है ना। तो फिर मत्स्य अवतार ने बताया कि बाढ़ बाढ़ आने वाली है, ये ये ब्राह्मण है, ये ये जानवर हैं, ये ये लोग, इनको बचाओ, इनसे दुनिया बचेगी और शुरू होगी। तो उनके बोलने पे एक शिप बनाया बनवाया वो राजा। जब बाढ़ आई तो वो जो बड़ी मछली बन गई थी ना, वो उस शिप को खींच के लेके गई बचा के।
अच्छा।
ये कहानी है, ठीक है। ये तो अपने दशावतार की बात हो गई। डार्विन थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन में पहला एनिमल क्या है? फिश है। फिश से सब चालू हुआ, जीवन चालू हुआ फिश से, ठीक है। तो यहाँ मत्स्य अवतार जिसको हम बोल के कहानी के रूप में बोल रहे हैं, इसलिए मेरे को मत्स्य अवतार याद है। लेकिन आप जब ऐसे वन टू थ्री फोर करके बिना कहानी समझे याद रखते तो आप भूल जाते। तो ये मत्स्य अवतार है। तो उसके बाद डार्विन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन में जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं, वो सब में नहीं जाते हैं तो बहुत लंबा हो जाएगा। आ, लेकिन कुल मिला के क्या होता है ना कि वहां से फिर कूर्म अवतार आता है। कूर्म अवतार टर्टल होता है। टर्टल कौन है? टर्टल वो है जो पानी में भी रह सकता है और जमीन में भी रह सकता है। तो लाइफ पहली बार पानी से बाहर निकला टर्टल के रूप में।
ठीक है, लैंड पे आया। तो अब एक और कहानी है कि क्षीर सागर में हिरण्यकशिपु ले अर्थ को, पृथ्वी को ले जाकर डुबो दिया था, डुबो दिया था, एक राक्षस था।
एक राक्षस थे ना।
तो उससे लड़ने के लिए वराह अवतार आया था, जो कांतारा में आपने देखा, बोर फेस है ना, वो वाला नहीं, लेकिन वो जिस भगवान से इंस्पायर्ड है कांतारा वाली कहानी, वो है वराह अवतार। तो वराह अवतार का सुअर जैसा मुंह था, बोर फेस बोलते थे। तो आपने एक तस्वीर देखी होगी कि उसके सींग के ऊपर गोल सा अर्थ रखा हुआ, उसका चेहरा बोर का है, उसका शरीर आदमी का है ना। तो फिर एक वो आया, उसके बाद इंसान तो बनने लग गया, लेकिन इंसान को ना एग्रीकल्चर नहीं आता था, उगाओ पकाओ खाओ ये सब नहीं आता था। तो जब अर्ली मैन को नहीं आता था तो अर्ली मैन क्या खाता था? मांस खाता था, शिकार करता था, मांस खाता था। वो है नरसिम्हा अवतार कि पूरा शरीर आदमी का है और चेहरा शेर का है, कार्निवोरस, कार्निवोरस, मांस ही खाऊंगा। तो वो हमला करता करते थे झुंड में और अटैक करके मार के, और उनको पकाना नहीं आता था तो मांस खाते थे। तो नरसिम्हा अवतार के तौर पे डार्विन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन में हम वो अर्ली मैन दिखा रहे हैं जिसको पकाना नहीं आता था, उगाना नहीं आता था। ऐसी करते करते जब आप आगे बढ़ते हैं, उसके बाद जब ह्यूमन बनना चालू हुआ तो वामन अवतार आया, छोटा सा आदमी। वो आदमी के साइज की बात उसमें नहीं हो रही है, आदमी की बुद्धि और समझ की बात हो रही है कि एकदम नया नया साफ सुथरा आदमी बना कि, और अभी बुद्धि से क्षीण है, छोटा है, दुनिया सीखना बचा है उसको, तो वो था वामन अवतार। फिर आप और आगे बढ़ते हैं तो बलराम आते, और लोग भी हैं लेकिन मैं कमिंग टू दिस थिंग, फिर बलराम आते हैं। तो बलराम के हाथ का हथियार क्या है? हल। वो ऐसे खड़े होते हैं ना हल लेके, मतलब ह्यूमन कल्टीवेशन सीखा, एग्रीकल्चर सीखा, तो वो है। उसके बाद प्रेम सीखा तो कृष्ण है, बलराम के बाद आते हैं कृष्ण। और बलराम और कृष्ण के पहले मर्यादा पुरुषोत्तम राम आते हैं, the perfect man, the righteous man. तो ये हमारा डार्विन थ्योरी ऑफ इवोल्यूशन है, दशावतार की पूरी कहानियां। उसमें पहले हैं मत्स्य अवतार, दूसरे जो हैं कूर्म, उनमें आ जाते हैं आपके सवाल पे। सॉरी यार थोड़ा ज्यादा लंबा हो
सही है ये तो कभी सुना ही नहीं था सर।
नहीं सर, ये तो बहुत इंटरेस्टिंग।
सही में?
हाँ सही में।
ठीक है, खैर। तो सागर मंथन हो रहा था, तो सागर मंथन करने के लिए आपको एक, एक प्लेन सरफेस चाहिए ना, ऐसे ऐसे करना है ना।
जब आप मथोगे तब तो निकलेगा। दूध से घी बनता है, मक्खन बनता है, तो दूध को तो ऐसे ऐसे करना पड़ता है ना, बिना ऐसे किए तो घी मक्खन नहीं निकलेगा। तो घी मक्खन हम लोग उसको समृद्धि बोलते हैं ना, दैट्स रिचनेस. घी मक्खन इज रिचनेस. तो वो पृथ्वी के अंदर जो रिचनेस था उसका मंथन, इसीलिए उसको सागर मंथन कहते हैं। तो सागर का मंथन शुरू हुआ। सागर के अंदर जमीन है, जमीन की सतह सीधी नहीं थी, तो विष्णु जी बोले कि यहाँ मैं अपना रोल करता हूँ। तो कूर्म अवतार आए और कूर्म अवतार वहां नीचे जाके ऐसी जगह सेटल हुए कि मेरे ऊपर करो, मैं आपको फ्लैट सरफेस देता हूँ करने। तो कूर्म अवतार अपना चारों पैर जमाए और उस उनके जो जो टर्टल का जो शेल होता है, जो कुबड़ होता है, उसके ऊपर पर्वत सेट किया गया। अब पर्वत को चलाने के लिए कुछ चाहिए, मथने के लिए रस्सी तो चाहिए। वो रस्सी बने शेषनाग नहीं, वासुकी।
वासुकीनाथ
तो वासुकी को वहां डाला गया। अब जब ये हो गया तो आपको दो हाथ चाहिए ना मथने के लिए, तो एक हाथ जो है वो देव है और दूसरा हाथ जो है वो असुर है। तो एक तरफ सारे असुर खड़े हुए, दूसरी तरफ सारे देव खड़े हुए, और दम लगा के है ईशा, दम लगा के है ईशा, वो चालू हो गया। तो ये बात हुई कि भाई आप भी खींच रहे हो, हम भी खींच रहे हैं, जो निकलेगा बराबर बटेगा।
पता नहीं था कि अमृत ही निकल।
क्या निकलेगा नहीं पता, जो निकलेगा बराबर बटेगा। वो शुरू हुआ, कुछ निकला, फिर कामधेनु गाय निकली। कामधेनु गाय जादुई गाय थी, उनसे जो मांगा जाता था उनके थन से वो निकलता था। तो अगर राजा बोले कि मेरे को आर्मी चाहिए एक लाख लोगों की, तो वो एक लाख लोग निकलते। आपके पास कामधेनु गाय है और आपके दरवाजे पे एक पूरी आर्मी आ गई कि हम भूखे हैं, तो कामधेनु गाय बोला कि, कि इन एक लाख लोगों को खाना चाहिए, एक लाख लोग का, तो जादुई गाय। फिर ये सब निकल रहा था, तो फिर निकलते निकलते फिर धनवंतरी निकले, जिनके नाम पे आप और हम धनतेरस मनाते हैं दिवाली के दो दिन एक दिन पहले, तो वो डेमी गॉड थे। ये ये लास्ट लेवल ऑफ गॉड है, है ना, हायरार्की में, जिन जिनके बारे में लोगों को पता भी नहीं है, क्योंकि वो आधे इंसान है आधे गॉड है। तो नहीं, धनवंतरी के पहले विष कलश निकला, तो अब आधे आधे बांटने की बात हुई थी, तो अब विष निकला, अभी तक अमृत तो निकला ही नहीं था, हाँ? तो उसको जो पिएगा वो मर जाएगा, तो जब मर जाएगा तो फिर अमृत का क्या करेगा वो, तो सारे हाथ खड़े कर दिए, बोले हम नहीं पियेंगे। लेकिन सागर मंथन का ये भी रूल था कि जो निकला है ना, जब तक आप उसको ग्रहण नहीं करोगे तब तक नेक्स्ट वीडियो गेम में आप जब तक ये ड्रैगन नहीं मारोगे तो नेक्स्ट स्टेज में नहीं जा सकते, है ना।
कुछ और नहीं निकलेगा।
तो लाइफ भी ऐसी है कि जब आप एक आपका अध्याय जब तक आप नहीं खत्म करते हो, आप दूसरे अध्याय में पड़ाव में नहीं जा पाते। तो सब रुक गया, सागर मंथन रुक गया। सब एक दूसरे को बोले कि क्योंकि उस समय तो भगवान भी वो नहीं हुए थे ना, अमर नहीं हुए थे ना, क्योंकि अमृत तो निकला ही नहीं है। तो सब बोले पागल है क्या, मैं नहीं पीऊंगा। वो बोले हम क्यों पिए। तब आए शिव जी, बोले ठीक है, इसको इसको ग्रहण करना है ना, ये तो नहीं लिखा ना कि इसको धारण करना है, इसको ग्रहण करना है, तो मैं इसको ग्रहण करता हूँ। तो यहाँ से उतार के यहाँ रोक लिया, इसलिए उनका नाम पड़ा नीलकंठ, क्योंकि वो विष था तो उनका पूरा गर्दन ये नीला हो।
तो उन्होंने यहीं पे रोके रखा उसको।
यहाँ रोक दिया। तो उन्होंने कंठ में रोक लिया, क्योंकि उनको भी मालूम है कि ये विष उतारूंगा तो गड़बड़ है मामला। उसके बाद फिर बोले चलो एक प्रॉब्लम टला, चलो फिर शुरू। तब निकले धनवंतरी। धनवंतरी को गॉड ऑफ मेडिसिन भी बोलते हैं, वो पहले चिकित्सक हैं। तो उनके हाथ में एक कलश था, उसमें था अमृत। और वहां से फिर झगड़ा चालू हुआ कि अमृत कलश हमारा है, अमृत कलश हमारा है। और देवों को समझ में आया इंद्र की चाल थी ये। देवों को समझ में आया कि अगर ये लोग पी लिए तो तो कभी खत्म ही नहीं होंगे, तो ये ये तो सब खा जाएंगे, हमारा राजपाट भी खा जाएंगे। तो इंद्र बोले कि कुछ तो करना पड़ेगा। तो इंद्र लड़ाई करने लग गए, देव और असुर लड़ने लग गए, ये मेरा है, ये मेरा। तो इंद्र विष्णु जी से फिर से बोले, अब वो सागर मंथन का काम खत्म हो गया तो कूर्म अवतार का रोल खत्म हो। फिर विष्णु जी के पास पहुंचे कि भैया बचाइए, आप ही तो हैं प्रिजर्वर हैं, तो जब हम सागर मंथन नहीं कर रहा कर पाए थे तो आप नीचे पहुंच गए थे, अब निकल गया जो चाहिए था, उनको नहीं दे सकते। तो मोहिनी रूप धरे, और मोहिनी रूप धर के फिर वो डांस कर करके इधर पिलाएं तो पानी पिलाएं, उधर पिलाएं तो अमृत पिलाएं, तो इधर मदिरा जूस ये सब जाता था। और वो घूम के जब पलटते थे तो इधर अमृत आता, जब वापस पलटते थे तो वो गगरी बदल जाती थी। ये सब जब चल रहा था तो एक दैत्य ने, एक दानव ने देख लिया, असुर ने, बोले ये तो गेम कर, गेम कर रहे हैं। वो चुपचाप इधर से उठ के उधर जा गया, दूसरे साइड जाके बैठ गया कि तो जब वो पीना, उसका नंबर आया, वो पीने लग गया, तो फिर ये लोग इंद्र वगैरह चिल्लाए कि अरे विष्णु जी से गड़बड़ हो गया, ये इसको नहीं पीना था। और ये जैसी सुना तो उठ के भागा तेजी से। तो जब ये भाग रहा था तो इसके अंदर अमृत उतर रहा था और ये भाग रहा था। तो मोहिनी रूप छोड़ के विष्णु जी वापस अपने रूप में और चक्र उसके ऊपर चलाए, तो बीच से कट गया, लेकिन तब तक वो अमर हो चुका था। वो जो अमर हो गया उसका दो पार्ट हुए, वो है राहु और केतु। वो जिसके प्लांट में जाके बैठ जाते हैं उसकी लग जाती है।
<laughs>